हाय दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं ValmikiG स्वागत करता हूं आपका अपने ValmikiG यूट्यूब चैनल में। और इस video में हम लोग बात करने वाले हैं bluetooth के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी bluetooth के बारे में जानते होंगे। हमारे मोबाइल डिवाइस, कंप्यूटर, हर जगह, हर स्मार्ट वॉच, जगह जगह पे आपने bluetooth का यूज देखा होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि bluetooth काम कैसे करता है? नहीं जानते तो आप इस video को लास्ट तक देखते रहिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि bluetooth कैसे काम करता है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके मोबाइल के अंदर वायरलेस कम्युनिकेशन करने के लिए एक आपका मोबाइल एंटीना होता है, जिससे कि आप एक दूसरे से बात कर पाते हैं वायरलेसली। और दूसरा होता है वाईफाई का, bluetooth का, और किसी किसी मोबाइल के अंदर इंफ्रारेड सेंसर होता है जो कि हम टीवी भी यूज़ करने में काम आते हैं। और यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं bluetooth के बारे में। आप सभी जानते हैं कि bluetooth कितना वर्सेटाइल है, मतलब आप bluetooth के साथ कितना ज़्यादा काम कर सकते हैं। आप bluetooth के साथ अपना कोई भी जो घड़ी हो गया है, स्मार्ट वॉच घड़ी हो गई, चाहे फिटनेस बैंड हो गई, उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं। अपने headphone, earphones, sound speaker, mobile, ये सब आप कनेक्ट कर सकते हैं। लैपटॉप में शेयरिंग हो सकता है। और यहाँ तक कि आप मोबाइल को bluetooth से कनेक्ट करके डेटा का शेयरिंग भी कर सकते हैं, डेटा ले भी सकते हैं, डेटा अपने मोबाइल में दे भी सकते हैं, और इससे आप इंटरनेट भी चला सकते हैं। और हाँ, अगर आपको ये पता नहीं है कि bluetooth से हम कैसे इंटरनेट चला सकते हैं तो आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, उसको आप देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। और ये सब काम bluetooth बहुत ही आसानी से कर सकता है बिना किसी प्रॉब्लम के। और इसलिए आप अपने आसपास कोई भी गैजेट्स, डिवाइस जो भी देखेंगे, उन सभी के अंदर आपको bluetooth मिलेगा। और ये बहुत ही हाईली डिमांडेड फीचर्स है। अब हम बात करते हैं bluetooth की हिस्ट्री के बारे में। bluetooth की हिस्ट्री, जो डेनिस किंग हेरल्ड bluetooth है, उन्होंने bluetooth को इंट्रोड्यूस किया था और इसीलिए इसका नाम bluetooth रखा गया, उनके नाम के ऊपर से bluetooth रखा गया।
जर्नी ऑफ bluetooth उन्नीस सौ निन्यानवे में bluetooth वर्जन वन रिलीज हुआ था। उसके बाद दो हज़ार एक में फर्स्ट थिंग, जो कि पहली बार bluetooth प्रिंटर, bluetooth लैपटॉप और फ्री कार किट एक्सेट्रा दो हज़ार एक में लॉन्च की गई। दो हज़ार चार के अंदर Bluetooth two point one release किया गया, टू पॉइंट ओ रिलीज किया गया। दो हज़ार आठ में थ्री पॉइंट ओ, दो हज़ार ग्यारह में वर्जन फोर पॉइंट टू, दो हज़ार सोलह में वर्जन फाइव को रिलीज किया गया। और इसके अंदर और bluetooth version five point one जनवरी दो हज़ार उन्नीस में, फाइव पॉइंट टू दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में और फाइव पॉइंट थ्री तेरह जुलाई दो हज़ार इक्कीस में, जो कि लेटेस्ट अभी लॉन्च किया गया है।
अब हम बात करने वाले हैं bluetooth के वर्किंग के बारे में। जिस मोबाइल के अंदर चाहे जिस डिवाइस के अंदर bluetooth है, इसका मतलब उसके अंदर एक ट्रांस रिसीवर लगाया गया है जो कि सिग्नल को ट्रांसमिट भी कर सकता है और सिग्नल को रिसीव भी कर सकता है। वो एक ही ट्रांस रिसीवर दोनों काम करता है और वहाँ से bluetooth
काम करता है।
और इसके अंदर जो अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी होती है, जो कि रेडियो वेव फ्रिक्वेंसी है, वो two point four zero gigahertz से लेकर two point four eight three five gigahertz तक चलता है। इस सब के बीच में two point four zero gigahertz से लेकर two point four eight three five gigahertz के बीच के अंदर ये bluetooth अपना काम करता है। और इसके अंदर वो उन्यासी चैनल्स का उपयोग करता है। उन्यासी चैनल्स मतलब उन्यासी बैंड्स, जैसे कि two point four zero two हो गया, two point four zero three हो गया, ऐसे करते करते two point four zero gigahertz से लेकर two point four eight three five gigahertz के बीच में वो उन्यासी चैनल्स यानी बैंड्स का उपयोग करता है। और आप सभी जानते हैं कि हमारे आसपास हर जगह रेडियो वेव्स होता है। मान लीजिए आप किसी भीड़ भाड़ इलाके में, वहाँ बहुत सारे लोग bluetooth का उपयोग कर रहे हैं, फिर भी अगर आप अपने मोबाइल से कोई भी हेडसेट कनेक्ट करके गाना सुन रहे हैं तो आपको क्लियरली गाना सुनाई देगा, दूसरे के गाना आपके मोबाइल हेडसेट के अंदर नहीं सुनाई देगा। क्यों? इसके पीछे का रीज़न ये है कि ये जो bluetooth है वो एक सेकंड के अंदर सोलह सौ बार अपने सिग्नल को, जो अपने बैंड है उसको चेंज करता है।
एक मिनट के अंदर अपने सोलह सौ फ्रीक्वेंसी बैंड को चेंज करता है। इसका मतलब कि एक बार इस बैंड पे रहेगा, फिर उस बैंड पे चला जाएगा, तुरंत तीसरे बैंड पे चला जाएगा। ऐसे ही एक सेकंड के अंदर सोलह सौ बार वो बैंड को चेंज करते हैं। जैसे ही दो bluetooth डिवाइस आपस में कनेक्ट होते हैं तो उसके अंदर एक रिसीवर होता है और एक सेंडर होता है जो कि एक सिग्नल को भेज रहा है, डेटा को भेज रहा है। उसमें क्या होता है कि वो जैसे जब कनेक्ट हो जाते हैं तो लोग आपस में कोऑर्डिनेशन के साथ फ्रीक्वेंसी को चेंज करते हैं, कभी इस फ्रीक्वेंसी पे कभी उस फ्रीक्वेंसी पे। ऐसे ही एक सेकंड के अंदर सोलह सौ बार फ्रीक्वेंसी को उन लोग चेंज करते हैं। और इसी की वजह से कि अगर आप कितनी भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में हो, कोई भी आपके बीच का जो गाना होगा इंटरप्रेट नहीं होगा, मतलब मिलेगा नहीं आपस में। और मान लीजिए कि कोई एक सेकंड कोई एक ऐसी फ्रीक्वेंसी है कि जो कि तीन चार डिवाइस के आपस में मैच हुई, लेकिन वो कब मैच होगी, वो एक सेकंड के सोलह सौ भाग करेंगे तब वो मैच होगी। और ये इतना कम समय होगा कि उसको आप नेग्लेक्ट कर देंगे तो भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
तो ये बहुत ही फास्ट होता है और इसको हम लोग नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं।
और ये bluetooth बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है, चाहे आप अकेले में हो चाहे भीड़ भाड़ में हो।
और मैं आपको बता दूं कि bluetooth जो है वो I S M frequency में काम करता है, मतलब कि इंडस्ट्रियल, साइंटिफिक और मेडिकल बैंड्स के अंदर काम करता है। और इसी के बैंड्स में वाईफाई भी काम करता है, bluetooth भी काम करता है। और यही कारण है कि bluetooth की जो रेंज है वो बहुत कम होती है, क्योंकि इसको I S M industrial, scientific, medical uses के लिए, पर्पस के लिए बनाया गया था, जहाँ पर हमको रेंज की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। लेकिन अभी हम इसको bluetooth का हर जगह उपयोग करते हैं, इसलिए इसकी रेंज को बढ़ाना हमको ज़रूरत पड़ गई है।
और जैसे जैसे नई नई Technology आ रही है उसके अंदर इन्वेंशन हो रहा है, वैसे वैसे जो कि bluetooth के नए वर्जन आ रहे हैं वो इम्प्रूव होते जा रहे हैं। जो कि bluetooth वर्जन फोर पॉइंट टू था और bluetooth वर्जन फाइव जो लेटेस्ट है, इसके अंदर बहुत बड़ा डिफरेंस है। जैसे कि जो bluetooth वर्जन फाइव है उसके अंदर फोर के मुकाबले दो गुना स्पीड कर दिया गया है, जो स्पीड है उसकी टू गुना मल्टीप्लाई कर दी गई है और उसकी जो रेंज है उसको चार गुना बढ़ा दिया गया है।
bluetooth के एडवांटेज के बारे में बात करें तो ये लेस पावर कंजप्शन करता है, मतलब कि बहुत ही कम बैटरी खर्चा करता है। अगर आप bluetooth को ऑन करके अपने मोबाइल के अंदर भूल भी जाएं तो भी आपके बैटरी के ऊपर कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। bluetooth की मदद से आप बहुत सारे डिवाइस को एक साथ कनेक्ट करके सबको एक साथ ही चला सकते हैं, एक साथ ऑपरेट कर सकते हैं। और जब दो या दो से अधिक डिवाइस bluetooth से कनेक्ट होते हैं तो उसको पिकोनेट बोलते हैं, और जब दो पिकोनेट आपस में कनेक्ट होते हैं तब उसको स्केटरनेट बोलते हैं। और ये bluetooth लेस पावर कंजप्शन है, तो आपने बहुत बार देखा होगा कोई कोई घड़ी होती है जहाँ स्मार्ट फिटनेस बैंड होते हैं उसके अंदर एक सेल लगी होती है, लेकिन वो छः छः महीना, साल साल भर, महीने महीने तक चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये बहुत ही कम पावर कंज्यूम करता है, जिससे कि आप कम पावर में ज़्यादा दिन तक काम कर सकते हैं। ये शॉर्ट रेंज होने की वजह से इसके अंदर कोई भी जो डेटा शेयरिंग हम करते हैं वो सेफ होता है, क्योंकि मान लीजिए कोई bluetooth डिवाइस है उसकी रेंज अगर दस मीटर है तो दस मीटर के आसपास में तो आप जानते होंगे कौन है मेरे पास, और उसके अंदर कोई हैकर्स आएगा तो आपके पास में आके तो हैकिंग करेगा नहीं कि आपका डिवाइस कनेक्ट करके या फिर हैक करके कि क्या आप सेंड कर रहे हैं, क्या आप रिसीव कर रहे हैं, उसको पता लगाएं, क्योंकि आप दस मीटर के में करेगा तो आप पकड़ लेंगे उसको। और वो हैकर्स अगर कहीं दूर से करना चाहेगा तो वहाँ तक उसको सिग्नल ही नहीं पहुँचेगा। तो ये शॉर्ट रेंज होने के इसके एक फ़ायदे हैं और तो ये इसका भी एक फ़ायदा है। और ये जैसे जैसे नए नए इसके वर्जन आते रहे, और ये और हाँ, जब पहली बार bluetooth लॉन्च हुआ था तो उस समय इतनी इसकी खासियत नहीं थी, इसके अंदर रेंज, स्पीड ये सब नहीं था। लेकिन जैसे जैसे इसके वर्जन आते गए, अपडेट आता गया इसके अंदर, वैसे वैसे ये बढ़िया होता गया। तो और मैं एक वीडियो भी बनाने वाला हूँ bluetooth वर्जन फोर पॉइंट टू और फाइव पॉइंट टू वो के बीच में, तो आपको आई बटन में मिल जाएगा वीडियो, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। इसका डिसएडवांटेज के बारे में बात करें तो बस यही डिसएडवांटेज है कि ये शॉर्ट रेंज है। तो मान लीजिए कि आप एक घर से दूसरे घर में गए और बीच में दो तीन दीवार हैं तो वहाँ पे वो साउंड लीक करने लगेगा, कभी कभी रुक के आएगा, कभी नहीं आएगा। डिसएडवांटेज के अंदर ये भी है कि मान लीजिए कि हाँ, ये तो बात है कि कोई आपका डेटा शेयरिंग सेफ होता है, लेकिन अगर कोई चाहे तो उसको हैक करके आपके जो भेज रहे हैं, जो रिसीव कर रहे हैं डेटा, उसको देख सकता है। ये इसका थोड़ा बहुत डिसएडवांटेज है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि bluetooth क्या है और bluetooth काम कैसे करता है, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज सब आप समझ गए होंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thanks for watching.